नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज की वीडियो में। आज की वीडियो का नाम है the league of extraordinary humility. The league of extraordinary humility. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वालिटी होती है ह्यूमिलिटी, अगर life में हम कहीं बहुत बहुत आगे जाना चाहते हैं। इंडिया में जैसे इलेक्शन चला है बीजेपी और कांग्रेस का, ऐसा लगता है जैसे कि ये इलेक्शन एक तरफ राहुल गांधी और एक तरफ नरेंद्र मोदी जी के बीच में चला। तकरीबन ऐसा ही एक इलेक्शन चला था आइसलैंड में, हाला तोमास दोतीर और वहाँ के उस समय के प्रेसिडेंट जिनको ज़बरदस्ती निकाला गया था डेविड ऑडसन के बीच में। लेकिन फिर भी देखा जाए तो बहुत से डिफरेंसेस थे। हाला तोमास दोतीर वो बंदी है जिसने अपनी कंपनी को बचाया और डेविड ऑडसन वो इंसान है जिसने अपने देश को और पूरी दुनिया को डुबाया। तो ऐसा कैसे होता है कि एक बंदे को इतनी इंपॉर्टेंट पोजीशन पे रहने के बावजूद भी समझ में नहीं आ रहा है कि वो कितने बड़े बड़ी गलतियां कर रहा है, कितने बड़े बड़े ब्लंडर्स कर रहा है। और वहीं पर हाला तोमास दोतीर जैसी लेडीज़, और ऐसी एक नहीं लाखों लेडीज़ और जेंट्स हैं पूरी दुनिया में जिनको अपना एक एक स्टेप क्लियर होता है। नहीं नहीं, कंफ्यूज मत होइएगा, उनको शुरू से सब कुछ क्लियर नहीं होता। उनको ये चीज़ें इसलिए पता है क्योंकि उनके अंदर है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ह्यूमिलिटी। ये बहुत स्पेशल क्वालिटी है और आसानी से आती नहीं है। इस वीडियो में, इस वीडियो को बनाते समय मैं सोच रहा था बचपन में, और आप सबको भी बचपन में सुपरमैन टाइप के कैरेक्टर बड़े पसंद होते होंगे। शक्तिमान, सुपरमैन, ऐसे लोग जो सुपर पावर्स के साथ में दुनिया में आए हैं। लेकिन बाद में जब थोड़ा सा मैं बड़ा हुआ तब मुझे एहसास हुआ कि फ़िज़िकल पावर की अगर बात की जाए तो ब्रूसली जैसे लोग ज़्यादा ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि वो सचमुच के इंसान हैं। और सबसे बड़ा डिफरेंस एक सुपरमैन में और एक ब्रूसली में क्या है पता है? सुपरमैन को एक्सरसाइज नहीं करता, ब्रूसली हर रोज़ घंटों घंटों एक्सरसाइज करता था। तो वो कौन सी मेंटल एक्सरसाइज है जो आपको अपनी life में सही डिसीजन लेने के लिए पुश करेगी, उसी को बोलते हैं एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ह्यूमिलिटी। तो अगर आप भी उस लीग में आना चाहते हैं जहां हाला तोमास दोतीर या पुराने ज़माने में महात्मा गांधी या आज के ज़माने में भी बहुत से ऐसे लोग हैं जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ह्यूमिलिटी के बंदे हैं। ये बहुत मुश्किल वीडियो है, ये पूरी की पूरी सीरीज़ बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत मुश्किल है, इसलिए मैंने एक भी वर्ड इसका मिस नहीं किया है। ये बुक है थिंक अगेन के नाम से। बहुत से हमारे फ्रेंड्स ने पूछा भी है कि इस बुक का नाम बताइए, तो थिंक अगेन नाम है किताब का। और इसके एक एक चैप्टर को, एक एक वर्ड को मैं पढ़कर अपने D K brains dot com में कवर कर रहा हूँ। हर एक सेंटेंस को मैं ट्रांसलेट कर रहा हूँ, थोड़ी बहुत अपनी समझ उसमें शेयर कर रहा हूँ। तो अगर आप ये पूरी सीरीज़ देखना चाहते हैं तो D K brains dot com में जाकर के BDM की सीरीज़ चेकआउट कर सकते हैं। ठीक है, आइए शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस सीरीज़ में जिसको हम कहते हैं थिंक अगेन और इसमें हम लोग क्या सीखते हैं? टू थिंक अगेन ना?
नहीं।
कैसे और बेटर तरीके से सोच सकें।
नहीं अभी तो हम लोग सोचते ही नहीं है।
decisions ले चुके हैं।
मतलब रीथिंक नहीं करते हैं। इस सीरीज में हम लोग ये पढ़ रहे हैं कि कैसे रीथिंक करें। हम लोग एक बार सोचते हैं फिर दोबारा सोचते नहीं है।
क्या लिखा है यहाँ पे?
The power of knowing what you don't know. हाँ ऐसी शक्ति
क्या? ए, चुप, मेरी बिटिया बताएगी।
जो चीज़ आप जानते ही नहीं उसको जानने की पावर।
हम्म रीथिंक में हम उन दरवाज़ों को खोलते हैं मन के अंदर में जो बिल्कुल हमारे हमारे आंखों के सामने है ही नहीं, वो एस्पेक्ट्स, कोई नया दरवाज़ा जो हमने पहले कभी सोचा नहीं। आप एक फिल्म देखिएगा, सिक्स्थ सेंस, उसमें एक आदमी मर जाता है और वो बार बार अपने घर का एक दरवाज़ा खोलता है मरने के बाद, मतलब उसकी मॉलिक्यूलर बॉडी खुलता ही नहीं था दरवाज़ा, बार बार खोलता था और उसको कभी थॉट ही नहीं आया कि क्यों नहीं खुल रहा है। लास्ट में उसके मॉलिक्यूलर बॉडी ने ये चीज़ रियलाइज़ किया, ये बड़ा एक्सीडेंट हुआ होगा जब उसकी बीवी सोच रही थी कि अरे मेरा हस्बैंड क्यों चला गया छोड़ के, तब उसको लगा मैं मर गया हूँ और ये जो दरवाज़ा खोलता हूँ ये फिजिकल वर्ल्ड का दरवाज़ा है और मेरा हाथ मॉलिक्यूलर वर्ल्ड का है, इसलिए वो खुलता ही नहीं है।
आपने बता यही तो क्लाइमैक्स था।
अच्छा, यही सीन फिल्म का क्लाइमैक्स है।
यही तो क्लाइमैक्स है क्योंकि
अरे बहुत पुरानी फिल्म लोग देख लेंगे, बहुत से लोग देख भी चुके होंगे। आपने देखा नहीं है क्या?
एम नाइट अरे मैंने देखी है। एम नाइट श्यामलान खूब गुस्सा आया था एक इंटरव्यूअर ने बोल दिया था ये चीज।
आपने सेम उस सीरीज के साथ किया था जिसमें उस, वो उसकी बीवी ढूंढने आती है पैरेलल वर्ल्ड से।
नहीं लेकिन आप अगर देखोगे लेकिन बट सिक्स सेंस देखोगे तो बहुत अच्छी फिल्म है। बहुत अच्छी फिल्म है।
हमारे अटल बिहारी वाजपेयी जी जब प्राइम मिनिस्टर थे तो उन्होंने इस फिल्म को अपने यहाँ पर्सनली बुलाया था और देखा था लगवा के। बहुत अच्छी फिल्म है सिक्स्थ सेंस के कैसे मरने के बाद भी हमारी सोल्स जिंदा रहती हैं और वो कोई डरावनी चीज़ नहीं है, वो उनको भी हेल्प चाहिए, उसको बहुत अच्छे तरीके से दिखाया है।
हाँ।
खैर, तो ये जो सीरीज़ है इसमें हम लोग सीखते हैं उन चीज़ों को जानना जो हमारे बायस में है नहीं, हमारे नॉलेज में नहीं है। तो कौन जान पाएगा? उसके लिए आपको होना पड़ेगा in the league of extraordinary humility. एक अलग लीग है, एक फिल्म है the league of extraordinary gentleman. यहाँ सबके पास अलग अलग पावर्स थी, ढेर सारे लोगों के पास पावर्स थी, तो इसलिए लीग बोला गया है। ये चीज़ ह्यूमिलिटी, लेकिन नॉर्मल ह्यूमिलिटी नहीं, ये वाली नहीं। अच्छा गलती हो गई, सॉरी, ठीक है, आज के बाद नहीं करेंगे। हमको जाने का मन नहीं तो क्यों जाए शादी में?
हमारा तो कुछ है ही नहीं।
देखिए, एक तो होती है नॉर्मल ह्यूमिलिटी, दिखावे की ह्यूमिलिटी, लेकिन उसमें हमारे थॉट्स एकदम अकड़े रहते हैं। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ह्यूमिलिटी कुछ और होती है, जहां पर आपका थॉट्स जिस शेप में है उस शेप से आप नए शेप दिखा सकते हैं उसको। When I sat down with Hala, she told me in the past her doubts had been debilitating. Author कह रहे हैं जब मैं उनसे मिला तो उसने बताया कि पास्ट में शुरू शुरू में जो मेरे मन में डाउट्स चलते थे वो मुझे एकदम डेबिलिटेट कर देते थे, एकदम मुझे डरा देते थे, कमज़ोर कर देते थे, कुछ करने का मन नहीं करता था। She took them as a sign that she lacked the ability to succeed. तो उसने ये मान लिया कि यार मैं सक्सीड नहीं कर सकती, ये लक्षण है कि मैं नहीं कर सकती, ये काम नहीं कर सकती मैं। Now she had reached a point of confident humility, लेकिन अब वो धीमे धीमे ग्रो हो गई हैं, अब वो पहुंच गई हैं कॉन्फिडेंट ह्यूमिलिटी के पॉइंट पे। And she interpreted doubt differently, और अब वो अपने डाउट्स को अलग तरीके से समझती हैं। They were a cue that she needed to improve her tools. अब उनके लिए डाउट्स एक क्यू है। क्यू मतलब
एक इशारा।
एक इशारा है। इशारा किस चीज़ का? That she needed to improve her tools, कि वो बहुत सी चीज़ों को जानती नहीं है, उसके पास जो टूल्स हैं दुनिया को देखने का, डिसीजन लेने का, वो सही नहीं है, बदलना चाहिए। Plenty of evidence suggests that confidence is just as often the result of progress as the cause of it. क्या मतलब है इसका?
कॉन्फिडेंस है वो प्रोग्रेस का रिजल्ट है और प्रोग्रेस का कॉज भी है।
और
राइट, अच्छा एग्जाम्पल से समझिए तो आपको खर्च से समझ में आ जाएगा। यहाँ पर चार चार लोग बैठे हैं, सबसे ज़्यादा कॉन्फिडेंट कौन है अपनी life में? चारों में से आप हैं, वैभव हैं। क्यों?
कुछ कुछ है अभी करने को।
हाँ, कुछ काम कर रहे हैं, प्लस आपको लगता है मैं अपनी life में थोड़ा प्रोग्रेस कर चुका हूँ क्योंकि मैं एडिटिंग कर रहा हूँ, और बड़े पापा को ये भी लगता है कि मुझे उसके लिए सैलरी मिलनी चाहिए, तो आप प्रोग्रेस कर गए, उसकी वजह से आप कॉन्फिडेंट हैं।
हम्म। अच्छा।
लेकिन आपके सक्सेस की वजह से आप कॉन्फिडेंट भी हैं।
अच्छा।
बात समझिए थोड़ा सा। हम जब कुछ काम करते हैं ना, उस काम से हमको कॉन्फिडेंस पैदा होता है, और हम लोग जब कॉन्फिडेंट होते हैं तो काम को भी अच्छे से कर पाते हैं।
अच्छा।
अगर हम कॉन्फिडेंट नहीं हैं तो जाएंगे डरते डरते। इसलिए मुझे जो नई बच्ची आई थी उसे डर लगता था, उसको काम तो नहीं आता था, कॉन्फिडेंस भरपूर था। और मैंने देखा वो सुनती उनती नहीं थी, सीखती वीखती नहीं थी, बोलती ज़्यादा थी।
हम्म।
कॉन्फिडेंस होना चाहिए, लेकिन वो काम से आना चाहिए, पहले से नहीं होना चाहिए। हम हम जो कुछ भी करते हैं उसकी वजह से कॉन्फिडेंस आता ही है।
मतलब जैसे अगर आप पानी में उतरते हो, थोड़ा बहुत अगर आप फ्लोट करना सीख जाते हो, तो आपको कॉन्फिडेंस आता है कि हाँ मैं अब स्विमिंग सीख लूँगा।
तो लेकिन पहले से कॉन्फिडेंट नहीं होना चाहिए। अरे गहरा है तो भी सीख लूँगा,
नहीं, जैसे मुझे पहले डर लग रहा था, लेकिन धीरे धीरे जब मैंने अपने आप को संभाला जैसे भी है, फिर थोड़ा बहुत जब मेरा पैर फ्लोट करने लग गया तब मुझे कॉन्फिडेंस आ गया, तब थोड़ा बहुत करने लग गई।
लेकिन अभी भी मुझे लगता है आपको काम करने का कॉन्फिडेंस नहीं है। जब आप जाती हैं rimpy स्कैन वगैरह में, आपको कॉन्फिडेंस नहीं है वहाँ, डर लगता है। सही बात है, हम्म, इसलिए आप आ जाती हैं। आपको ये नहीं लगता कि अगर मैं वहाँ जाऊँगी दस दिन, पंद्रह दिन, बीस दिन रोज़, तो मैं किसी काम को सीख पाऊँगी। ये आपको कॉन्फिडेंस नहीं है अभी, या पेशेंस नहीं है, कॉन्फिडेंस नहीं, जो भी कह लीजिए। आपको अभी भी ये डर लगता है कि यार लोग क्या कहेंगे, मुझे इतना भी नहीं आता, और मैं ऐसे क्वेश्चंस पूछूं, छोटे छोटे क्वेश्चंस पूछूं, किससे पूछूं, ये सब लोगों से जो मुझसे भी कम पढ़े लिखे हैं। ये प्रॉब्लम और बढ़ जाएगी अगर आपकी पढ़ाई का लेवल, आपका सर्टिफिकेट्स जो आपको मिलते हैं वो ज़्यादा हो जाएंगे और आपके आसपास के लोग आपसे कम क्वालिफाइड होंगे और उनसे क्वेश्चन पूछने का मन नहीं करेगा। We don't have to wait for our confidence to rise to achieve challenging goals. Author कह रहे हैं आप कॉन्फिडेंस का वेट मत करिए। अगर आपको बड़े बड़े गोल्स अचीव करने हैं तो कॉन्फिडेंट नहीं फील करेंगे आप, वेट मत करिए उसका। We can build it through achieving challenging goals. जब हम कोई मुश्किल काम करेंगे तो हमारा कॉन्फिडेंस डेवलप हो जाएगा। देखो, मैं आप लोगों से बार बार बोलता हूँ कि rimpy स्कैन में ढेर सारा काम होता है, उस काम में इन्वॉल्व हो, खासतौर से गरिमा को। अब तो वैभव को भी लग रहा है रिस्पॉन्सिबिलिटी जाने का। उसको करते समय आपको कॉन्फिडेंस नहीं होगा, लेकिन धीमे धीमे करते करते आ जाएगा। We can build it through achieving challenging goals. आपके लिए परफेक्ट गोल होगा गरिमा के लिए कि लखीमपुर में जितने भी लेडी गायनेकोलॉजिस्ट्स हैं उनसे एक अच्छी रैपो बनाना, उनको कन्विंस करना कि rimpy स्कैन में डॉक्टर rimpy की रिपोर्ट सबसे अच्छी है और आप प्लीज़ हमको पेशेंट्स भेजिए। लखीमपुर में खाली शहर शहर में कम से कम फिफ्टी ऐसी डॉक्टर्स हैं जो आपको जब देखेंगे ये काम करते हुए तो बहुत इंप्रेस होंगी, और जब आप उनके पास जाएंगी तो आपको डर लगेगा बात करते करते, हो सकता है आपको बाहर बिठाएं, कॉन्फिडेंस नहीं होगा। लेकिन जब आप इसी तीस चालीस पचास लोगों से मिलेंगी तो उस प्रोसेस में आपका वर्किंग कॉन्फिडेंस डेवलप होगा।
इसमें आपको अल्ट्रासाउंड नहीं करना, ब्लड टेस्ट नहीं करना, ये होती है मार्केटिंग, जिसमें आप अपने प्रोडक्ट के बारे में दूसरों को बताते हैं कि ये वाली जांचें हो रही हैं, इसको ऐसे करना है। फिर आपको भी एक एक अलग टाइप का कॉन्फिडेंस आएगा कि हाँ मैं कुछ प्रोफेशनल हो सकती हूँ, कर सकती हूँ। तो कह रहे हैं काम करते करते कॉन्फिडेंस डेवलप होता है। I have come to welcome impostor syndrome as a good thing. Author कह रहे हैं जब मैं किसी से कुछ का काम करता हूँ, डर लगता है, मुझे इम्पोस्टर सिंड्रोम की फीलिंग आती है, अब मेरे को लगता है वो अच्छी चीज़ है, ख़राब चीज़ नहीं है। It's a fuel to do more, try more. जब तक मुझे ऐसा लगता है मैं इस काम के लायक नहीं हूँ, नहीं हूँ, नहीं हूँ, इसका मतलब यह है कि मुझे अभी और मेहनत करनी है, अभी और कोशिश है। Hala says I have learned to use it to my advantage. Hala कहती हैं अब मैंने सीख लिया है, अपने अंदर का जो डर है उसको अपने फ़ायदे के लिए यूज़ करना सीख लिया है। I actually thrive on the growth that comes from the self doubt. Self doubt की वजह से एक ग्रोथ होती है। जब मुझे डाउट होता है तो मैं उसको जानने की कोशिश करती हूँ, जब वो जानती हूँ तो मैं ग्रो कर जाती हूँ। अब मुझे मज़ा आता है, जहाँ कहीं पर भी मुझे डाउट होता है मुझे मज़ा आता है कि मुझे सीखने को मिलेगा और मैं ग्रो करने वाली हूँ। While other candidates were content to rely on the usual media coverage, Hala's uncertainty about her tools made her eager to rethink the way campaigns were run. आपको पता है इस बार बीजेपी और कांग्रेस में खूब घमासान टक्कर हो रही है। पिछली बार ऐसी टक्कर नहीं थी। पिछली बार भी राहुल गांधी जीते लड़ रहे थे कांग्रेस की तरफ से, वो हार गए। लेकिन एक बड़ी चीज़ की राहुल गांधी ने, उस प्रोसेस में उनकी दाढ़ी बढ़ी, बड़ी मुश्किल चीज़ की। क्या चीज़ की?
हम्म, पदयात्रा की किया।
पूरे देश की पदयात्रा की, पैदल चले पूरे देश में। उसकी वजह से वो खाली फेमस नहीं हो गए, उस आदमी के अंदर में एक कॉन्फिडेंस डेवलप हुआ। पहले सब लोग उसको पप्पू पप्पू बोलते थे। दूसरी चीज़ मुझे लगता है जो कांग्रेस ने की वो ये कि जो पैतरे बीजेपी के थे इनको पप्पू बोलने की, इनकी बेइज्जती करने की, वो भी सीख लिया। अब सबके सब मोदी के ऊपर भी मीम्स बना रहे हैं कि नाटक कर रहा है, झूठ बोल रहा है। अब देखिए ढेर सारे मीम्स आ रहे हैं, अब पहले नहीं मिलते थे। अब जो इनकी कमी है ये लोग दिखा पाते हैं, पहले वन साइडेड गेम था। ऑथर कह रही हैं जो दूसरे कैंडिडेट्स थे वो बहुत ही कंटेंट थे, खुश थे कि जो नॉर्मल मीडिया कवरेज चल रहा है उनके बारे में जो कोई भी थोड़ा बहुत न्यूज़ व्यूज़ छाप दे रहा है, वीडियोस बना दे रहा है, चल रहा है, उसी से वो लोग खुश थे। Hala's uncertainty about her tools made her eager to rethink the way campaigns were run. लेकिन हाला को तो पता ही नहीं था कि कैसे मीडिया कवरेज मिल रहा है उनको, कुछ नहीं पता था। इसलिए उन्होंने अपने मीडिया कवरेज को फिर से सोचना शुरू किया कि मेरा आखिर होगा कैसा।
She worked harder and smarter, staying up late to personally answer social media messages. इसलिए हाला, इसको कुछ नहीं आइडिया था, वो बहुत रात तक अपने फेसबुक पेज पर बैठी रहती थी, लोगों के सवाल के जवाब खुद देती थी। She held Facebook live sessions where voters would ask her anything. वो फेसबुक पे लाइव सेशंस कर, सेशंस करती थी जहाँ पर जो वोटर्स हैं उनसे खुद बात कर सकते थे। मोदी जी करते थे अब मन की बात, जिसमें वो खुद आंसर देते थे पब्लिक के पास। And learn to use Snapchat to reach young people. हाला जो बूढ़ी है उसने स्नैपचैट सीखा ताकि यंग पॉपुलेशन के पास पहुंच सके। Deciding she had nothing to lose, she went where few presidential candidates had gone before. उसको लगा देखो मेरे पास कुछ है तो नहीं हारने को, लोग मुझे जानते ही नहीं, तो वो वो सब चीज़ें किया जो बाकी सब प्रेसिडेंट सोचते भी नहीं। Instead of prosecuting her opponents, she ran positive campaigns. बेचारा बीजेपी, इसलिए मैं बेचारा कह रहा हूँ क्योंकि वो कांग्रेस को, नेहरू फैमिली को, गांधी फैमिली को खाली प्रोसिक्यूट कर रहा है, उसकी बुराई कर रहा है
कौन?
बीजेपी, मोदी।
अच्छा।
और कांग्रेस क्या कर रही है? वो बोल रही है जब हम पावर में आएंगे तो ढेर सारी नौकरियां देंगे, हम गरीबी ख़त्म करेंगे, हम मुद्दे पर काम करेंगे, हम हिंदू मुस्लिम की लड़ाई नहीं करेंगे। और ये लोग खाली उसकी बुराई कर रहे हैं, कह रहे हैं कि उन्होंने जो बाकी कैंडिडेट्स थे वो खाली प्रोसिक्यूट करते थे अपने ओपोनेंट्स को, मतलब
गलत साबित करते थे।
उनकी बुराइयां करते थे। और Hala ran a positive campaign, Hala positive campaign करती थी। How much worse can it get, she thought. It was part of why she resonated so strongly with voters. लोगों को लगता था अच्छा हाँ ये आएगी तो हमारा कुछ करेंसी स्ट्रांग हो जाएगा, बैंक्स फिर से खुल जाएंगे। हाला सोचती थी how much worse it can it get, और कितना बुरा हो जाएगा। She thought it was part of why she resonated so strongly with voters. They were tired of watching candidates smear one another and delighted to see candidates treat her competitors with respect. आज की डेट में अगर आप देखेंगे ना, कभी डिबेट देखिए कहीं पर बीजेपी के कैंडिडेट और कांग्रेस के कैंडिडेट, बीजेपी के लोग केवल और केवल एक ही बात, Hindu Muslim terrorism, Hindu Muslim terrorism,
मतलब
यही बात वो लोग बोलते हैं कि कांग्रेस आ जाएगी तो सब मुस्लिम इस देश में भर जाएंगे और हिंदुओं को मार डालेंगे। मोदी जी खुद बोलते हैं एक जगह, बताओ ये लोग मीट खा रहे हैं एकादशी के दिन, कुछ लोग मीट खाते हैं कुछ लोग नहीं खाते, लेकिन वो इसी बात पर देश का प्रधानमंत्री इसी एक बात को लेकर के बोल रहा है।
और बोलता है पता है ये लोग वो कौन से लोग हैं, ये वो लोग हैं जो ज़्यादा बच्चे पैदा करते हैं, मुस्लिम लोगों के ज़्यादा बच्चे होते हैं। तो ये उनको पॉइंट आउट कर रहे हैं कि वो ख़राब लोग हैं, कांग्रेस आएगी तो आपका सब पैसा छीन के लेके चली जाएगी, मंगलसूत्र लेके चली जाएगी, ये उनके वर्ड्स हैं। तो ये ओपोनेंट्स को प्रोसिक्यूट कर रहे हैं और कह रहे हैं पब्लिक इस चीज़ से बोर हो चुकी है। बहुत से मैंने ऐसे वीडियो देखा जहां पर लोग चिल्ला रहे हैं कैमरे पर, ये बकवास हमको सुननी नहीं, बताओ तुम लोग क्या करोगे, नौकरी लाओगे कि नहीं लाओगे, उस मुद्दे पर बात करो, तुम फालतू के मुद्दे पर बात क्यों करते हो। एक आदमी होता है जो कांग्रेस का था, बोलता है ये पांच वर्ड अगर हटा दिया जाए, टेररिज्म, हिंदू मुस्लिम और तीन और ऐसे वर्ड हैं, लड़ाई झगड़े इस तरह के, पाकिस्तान, इस तरह के चार पांच वर्ड हटा दो तो इनकी कोई बात ही नहीं होती, इनके पास कुछ बोलने को ही नहीं है, उनकी हैबिट ही पड़ चुकी खाली यही पांचों वर्ड यूज़ करने का। राम मंदिर, इस तरह के चार पांच वर्ड हैं जो बस बीजेपी यूज़ करती है। तो कह रहे हैं पब्लिक इस चीज़ से परेशान हो, हो चुकी थी कि अपने दुश्मन अपने दुश्मनों की बुराई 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 सुनते सुनते पब्लिक परेशान हो गई थी। हाला कह रही है Uncertainty primes us to ask questions and absorb new ideas. हाला को डाउट था, अनसर्टन थी कि मुझे क्या करना चाहिए। जब हम अनसर्टन होते हैं तो उसकी वजह से हम सवाल पूछते हैं और जो नए आइडियाज़ होते हैं उसको एब्जॉर्ब करते हैं, उसको अंदर लेते हैं। It protects us against Dunning Kruger effect. और जब आप कुछ नई जानकारी लेते हैं, आपको और पता चलता है, तो आप डनिंग क्रूगर इफेक्ट से बच जाते हैं। ये क्या है डनिंग क्रूगर इफेक्ट?
ओवर कॉन्फिडेंस नहीं रहता फिर।
आपको ओवर कॉन्फिडेंस से बच जाते हैं। Imposter syndrome always keeps me on my toe and growing because it I never think I know it all. Author कह रही है मैं अपने आप को हमेशा इम्पोस्टर सिंड्रोम की तरह फील करती हूँ और इससे मैं ग्रो भी करती हूँ बिकॉज मुझे हमेशा पता है, मुझे सब कुछ पता होता नहीं है, मैं जानती हूँ नहीं हूँ। एक आदमी नदी में तब डूबता है जब वो कॉन्फिडेंट होकर के वहाँ चला जाता है जहाँ पर उसको नहीं तैरना चाहिए। आदमी life में भी ऐसे ही करता है, ज़्यादा कॉन्फिडेंस से ऐसी चीज़ें बोल देता है, ऐसी चीज़ें करने लगता है जिसमें वो नहीं एक्सपर्ट होता, तो वो हार जाता है। Hala reflects sounding more like a scientist than politician. जब हाला बातचीत करती है तो वो ऐसा लगता है जैसे साइंटिस्ट है, पॉलिटिशियन की तरह बात नहीं करती है। Maybe imposter syndrome is needed for change. हाला कहती है क्या पता एक आदमी को अगर बदलना है तो उसको इम्पोस्टर सिंड्रोम अच्छी चीज़ है, चाहिए। Imposters rarely say this is how we do things around here. Imposters कभी ऐसी बात नहीं बोलते, हमारे यहाँ तो बस ऐसे ही होता है, एक भाषा अलग है, ऐसा तो होता ही है, ये तो ट्रेंड है। इम्पोस्टर्स ऐसा नहीं बोलते क्योंकि वो जानते नहीं कैसी चीज़ें होती हैं। They don't say this is the right way. वो ये भी नहीं कहते कि यही सही तरीका है।
I was eager to learn and grow that I asked everyone for advice on how I could do things differently. हाला कह रही हैं मैं बहुत ईगर थी सीखने के लिए और ग्रो करने के लिए, इसलिए मैं जहाँ जहाँ से हर किसी से एडवाइस ले सकती थी उनसे मांगती थी ताकि मैं चीज़ों को अलग एंगल से देख सकूँ। Although she doubted her tools, she had confidence in herself as learner. उनको अपने टूल्स के ऊपर, अपने माइंड के ऊपर डाउट था, लेकिन वो ये बात जानती थी कि मैं सीख लूँगी। She understood that knowledge is best sought from experts. उनको ये भी अच्छे से समझ में आ गया था कि नॉलेज सबसे नहीं लेनी चाहिए, किससे लेनी चाहिए? एक्सपर्ट से। But creativity and wisdom can come from anywhere. लेकिन क्रिएटिविटी और समझदारी वो तो कहीं से भी आ सकती है। Iceland's presidential election came down to Halla and David Oddsson. ढेर सारे कैंडिडेट थे, चार मेजर कैंडिडेट थे, लेकिन अंत में ये हुआ कि दो ही लोग खड़े हैं, मेन कैंडिडेट थे हाला और डेविड हॉडसन, और दो और लोग थे। Three men all enjoyed more media coverage than Halla throughout the campaign. तीनों आदमियों ने, ये अकेली औरत थी, बाकी तीन आदमी थे, उनको ज़्यादा मीडिया कवरेज मिला, ज़्यादा न्यूज़ करने कवर किया, including front page interviews, plus उनको फ्रंट पेज न्यूज़पेपर में इंटरव्यू मिला, विच शी नेवर रिसीव्ड, और हाला को कभी नहीं मिला। They also had bigger campaign budget, उन सबके पास ढेर सारा पैसा भी था। Yet election day Halla stunned her country and herself by winning more than a quarter of the vote. लेकिन जिस दिन इलेक्शन हुआ उसने पूरे देश को और ख़ुद को स्टन कर दिया, चौंका दिया। वो जीत गई, more than quarter of the vote, 25% से ज़्यादा उसको वोट मिले। She didn't land the presidency, वो प्रेसिडेंट तो नहीं बनी, she came in second, वो सेकंड आई थी। Her 28% fell shy of victory 39%। जो आदमी जीता था उसको 39% वोट मिले, लेकिन उसके जस्ट नीचे सेकंड पोजीशन पे आई थी, 28% इसको मिले थे vote. But Halla trounced David Oddsson who finished fourth. लेकिन हाला ने जो पुराना प्रेसिडेंट था उसको हरा दिया था, डेविड ऑडसन को, जो फोर्थ आया, केवल 14% वोट मिले थे उसको। Based on her trajectory and momentum, it's not crazy to imagine that with a few more weeks she could have won. जिस तरह से वो ग्रो कर रही थी ट्रैजेक्टरी और उसका मोमेंटम, जो स्पीड था, ये चीज़ गलत नहीं होगा कहना कि अगर कुछ हफ्ते उसको और मिल जाते तो ये जीत जाती। Great thinkers don't harbour doubts because they are imposters. जो ग्रेट थिंकर्स होते हैं, महान सोचने वाले लोग, वो अपने अंदर में डाउट्स इसलिए नहीं बचा के रखते क्योंकि वो इम्पोस्टर्स हैं, कि वो धोखेबाज हैं। They maintain doubt because they know we are partially blind and they are committed to improving their sight. वो ये जानते हैं कि हम सब कुछ नहीं देख पा रहे हैं, हम पार्शियली आधे तौर से अंधे हैं, इसलिए वो अपनी साइट को इम्प्रूव कर रहे हैं। अब मुझे समझ में आता है पापा क्यों ऐसे गाड़ी चलाते हैं, पता है क्यों? पापा की एक आंख बहुत कमज़ोर है, बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, तो अपनी साइट इंप्रूव करते हैं ध्यान से देख करके।
They don't boast about how much they know. ये लोग कभी ग्रेट थिंकर्स कभी बड़ी बड़ी बातें नहीं करते हैं कि वो क्या क्या जानते हैं। They marvel at how little they understand. वो इस बात पर बड़े खुश होते हैं कि यार हम लोग कितना कम समझते हैं, फिर भी ज़िंदगी इतनी अच्छी चल रही है। They are aware that each answer arises new questions. इनको पता है कि जो भी आंसर्स ये जानते हैं उसमें से नए सवाल पैदा होते हैं। And the quest for knowledge is never finished. और उनको ये भी पता है कोई भी आदमी जो ज्ञान खोज रहा है वो कभी ख़त्म नहीं होता। क्वेस्ट फॉर नॉलेज कभी ख़त्म नहीं होता। A mark of life long learner is recognizing that they can learn something from everyone they meet. आप किसको कहेंगे ये आदमी लाइफ लॉन्ग लर्नर है, ज़िंदगी ता ज़िंदगी सीखता रहता है? उसको कहेंगे जो आदमी हर किसी से जिससे भी मिलता है उससे कुछ न कुछ सीखता है। Arrogance leaves us blind to our weaknesses. हमारा घमंड हमें अपनी कमज़ोरी के प्रति अंधा बना देता है। Humility is reflective lens. लेकिन हमारे अंदर की हम्बलनेस, विनम्रता, वो एक तरह का रिफ्लेक्टिव लेंस है जो अंदर में झांकने में हेल्प करती है। It helps us see them clearly. वो हमारी कमज़ोरियों को साफ साफ देखने में हेल्प करती है। Confident humility is a corrective lens. एक आदमी को कॉन्फिडेंट होना चाहिए और हम्बल होना चाहिए। ये करेक्टिव लेंस है। It enables us to overcome those weaknesses. इसकी मदद से हम अपनी कमज़ोरियों को ओवरकम कर सकते हैं, बाईपास कर सकते हैं। और मैं कल चाहूँगा कि हम लोग इस चीज़ को एंजॉय कर सकें, बीइंग रॉन्ग। कल के चैप्टर का नाम है जॉय ऑफ बीइंग रॉन्ग। जब कोई आदमी या कोई घटना आपके थॉट्स को, आपके आइडियाज़ को गलत साबित करता है तो आपको क्यों खुश होना चाहिए। नमस्कार।